मर्दों की ये बातें औरतों के मन में आग लगा देती है चानक्य नीती, आचार्य चानक्य की नीतियों का अद्भुत संग्रह है जो आज भी उतना ही प्रासंगिक है जितना जब इसे लिखा गया था इन नीतियों से मानव जीवन को सही दिशा मिलती है हम सभी जानते हैं कि पती-पत्नी का रिष्टा बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि वे एक दूसरे के पार्टन है और उनके रिष्टे अटूट रहते है पती-पत्नी के रिष्टे में समानता और साचेदारी की आवश्यकता होती है क्योंकि बिना इनके विवाहस्थाई हो सकता है अपनी नीती में चानक्य ने इस रिष्टे को बढ़ाने और बनाए रखने के लिए बहुत कुछ बताया है प्यार भी पती-पत्नी के रिष्टे में आवश्यक है इस रिष्टे को निभाने के लिए एक दूसरे को पूरी तरह जानना और एक दूसरे को घृना नहीं करना बहुत महत्वपूर्ण है पती-पत्नी एक दूसरे का सम्मान नहीं करेंगे तो उनका प्यार खत्म हो जाएगा पती-पत्नी के बीच आस्था और विश्वास को दूर करना महत्वपूर्ण है आपका रिष्टा लंबे समय तक नहीं चलेगा अगर आप एक दूसरे पर शक करते हैं और बाते छिपाते हैं तो इसलिए आप एक दूसरे से कुछ भी छिपाने के बजाए दूसरों से अपने रिष्टे को गोपनिय रखना चाहिए आपका रिष्टा मजबूत होगा अगर आप विश्वास और सहयोग बनाए रखेंगे सहयोग करें और साजेदारी बढ़ाएं पती-पत्नी का रिष्टा सहयोग और साजेदारी पर आधारित है दोनों व्यक्तियों का योगदान इसमें महत्वपूर्ण है आपके परिवार की खुशाली और सुख के लिए आप दोनों को अपनी जिम्मेदारियों को याद रखना और उन्हें पूरा करना जरूरी है आप एक दूसरे का सहयोग करके अपने रिष्टे को मजबूत कर सकते हैं और खुश रह सकते हैं संचार महत्वपूर्ण है क्योंकि यह रिष्टों को मजबूत और खुशाल बनाने में बहुत महत्वपूर्ण है पती पतनी को खुलकर अपनी भावनाओं, चिंताओं, अपातकालीन परिस्थितियों और अपने रिष्टे के बारे में बताना चाहिए एक दूसरे की मुश्किलों को समझें और एक दूसरे को मदद करें ताकि पती पतनी एक साथ मिलकर उन पर नियंदरन पा सकें पती पतनी के बीच समय बिताना और रिष्टों का आनंग लेना बहुत महत्वपूर्ण है नियमित रूप से समय बिताएं, संगीत सुने, फिल्में देखें, यात्राएं करें या बस बातें करें आपसी समझ और सहानुभूती को बढ़ावा दें पती पतनी को एक दूसरे को समझना और सहानुभूती देना चाहिए आपको एक दूसरे की आवश्यक्ताओं, भावनाओं और चाहतों को समझना चाहिए और उन्हें पूरा करने की कोशिश करनी चाहिए दूसरों के प्रती सहानुभूती और सहानुभूती दिखाने से आपका रिष्टा और भी गहरा और मजबूत होगा पती-पत्नी के रिष्टे को मजबूत बनाने के लिए चानक्य नीती के अनुसार उप्रोप निर्देशों का पालन करें और सुखी वैवाहिक जीवन का आनन लें यह एक परिवार की खुशी और समरिद्धी का आधार बनेगा चानक्य सिध्धान के इन सुझावों का पालन करने से आप अपने पती-पत्नी के बीच मजबूत और प्रसंद विष्टा बनाए रखेगे यह संबंध सुख, समरिद्धी और संभूर्णता से भरेगा पती-पत्नी के बीच मजबूर और स्थाई विष्टा बनाने के लिए इस चानक्य नियम का पालन करें यह आपकी शादी को सुझदर बनाएगा और आपके परिवार को सुख और समरिद्धी देगा दोस्तों आज के लिए बस इतना ही वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करें मिलते हैं अगली वीडियो में धन्यवाद